नमस्कार हाजिर हूँ मैं रवी कुमार आपके साथ और आप देख रहे हैं मद्यप्रदेश 37 गड़ तरंग 24 योज आपको अपडेट करवाऊंगा बड़ी खवर से जहां रूबरू करवाऊंगा आपको मद्यप्रदेश के देवास जिले से बताता चलू कि एक बड़ा सड़क हाथसा देखने को मिला जो सटर्डेग यानि कि सनीवार को लगभग 14 बज के 43 मिनिट पर एक सड़क हाथसा होता है जहां सड़क हाथसा कैसे हुआ इस बात का खुलासा नहीं होता लेकिन अगले दिन देखा जाता है कि एक बड़ेक्ति का सब मिलता है और एक बढ़ेक्ति जो है तो कंफीर रूप से घायल था लेकिन इसका राज नहीं खुल पा रहा कि आखिर में ये सड़क हाथ्चा हुआ तो हुआ कैसे जिसको ले करके पुलिस ने दो दिन तीन दिन चार दिन तक लगातार जाज़ परताल किया जहां देखने को मिला कि आज गुरुवार को कहीं न कहीं पुलिस के द्वारा खुला सा हुआ कि ये आखिर में सड़क हाथ्चा कैसे हुआ बताता चलू कि जो है रोड पर आए दिन देखा जाता है ओबर स्पीड ओबर स्पीड का मतलब ये है कि जो लिमिट में इनसान रहता ही नहीं है ऐसी ही वारदा देखी जा रही जहां बता दो कि बीच सहर में गोड़ा और गोड़े के उपर एक सवार व्यक्ती जो कि मार्केट के उस गलियारों से निकल रहे जहां आए दिन वाहन लगतार चल रहे है जो ओबर स्पीड चल रहे है वही आपको बताता चलू कि घोड़ा जैसे ही रोड क्रॉस करता है तो कई गाड़िया निकल जाती है घोड़ा खड़ा रहता है लेकिन जैसे ही एक और बाइक वाला आता है तो घोड़ा हलका सा आगे बढ़ता है आप इस टाइम पर देख पार होंगे किस तरीके से सड़क हाथसा हुआ है जहां घोड़े के बीचों बीच ये जो है बाइक सवार गुज जाता है लेकिन घोड़ा उठके खड़ा होकर फरार हो जाता है जिसके चलते मौके अवारदार पर देखा जाता है कि व्यक्ति समझ जी नहीं पाते कि आखिर में ये सड़क हाथसा हुआ तो हुआ कैसे समझ में बिलकुल नहीं आ रहा तो जहां आपको बताता चलो कि पुलीस ने लगातार इसका जाच परताल किया और जाच परताल करने के बाद पता चला कि सहर को बीचे बीच ये सडखाता कैसे हुआ जहां से सिटीवी से कुलासा हुआ कि एक घोडे से टकराया ये बाइक सवार जिसकी मौत हो गई क्या पूरा मामला है जानने का प्रयास करेंगे देखिए ये बयान जवार नगर के थे एक मतने वाला का नाम अमन है और जो है ले उसका नम शुभम मालवी जिनांग पंदर सारी की घटना है मैं ऐसा ही रही है और माना उद्द्वी शेत्र देवाब मुद्बु धन्यवाद लगतार बने रहें तनकटी फोनियों से और भी खबरों से आपको रूबरू करवाएंगे मुद्बु धन्यवाद